हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल, मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज हम आए हुए हैं हर बार की तरह इस बार भी अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। तो चलिए हम सुनाते हैं आप लोगों को कहानी। एक बार की बात है, किसी गांव में दो किसान रहा करते थे। वह किसान आपस में बातचीत भी किया करते थे और उसी के साथ साथ वह अपनी खेती बाड़ी का काम भी देखते रहते थे। एक बार की बात है, एक किसान जो था उसने दूसरे किसान से एक कुआं खरीदने की बात कही। तब दूसरा किसान पहले किसान से कहने लगा कि मेरे पास एक कुआं बिकाऊ है, अगर आप चाहते हैं तो वह कुआं खरीद सकते हैं। तो वह किसान कुआं खरीदने के लिए तैयार हो गया और उसने कुआं खरीदने के लिए जो दूसरे किसान से बात हुई थी उसके हिसाब हिसाब से उसने उसको पैसा भी दे दिया। उसके बाद से यह तय हुआ कि वह कुआं दूसरे किसान का हो गया। अगले दिन जब वह किसान अपने खेत में पानी के लिए उस कुएं से पानी निकालने लगा तो कुएं वाला किसान कहने लगा, जिसने उस कुएं को बेचा था, कि इस कुएं से पानी मत निकालो। तब वह किसान कहने लगा कि भाई आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, आपने तो यह कुआं मेरे हाथ से बेच दिया है और इसका पैसा भी मैंने आपको दे दिया है, तब मैं इस कुएं से पानी क्यों नहीं निकाल सकता हूँ। यह सुनकर वह किसान बोला कि मैंने इस कुएं को आपके हाथ बेच दिया है, पर इस कुएं का पानी जो है वह मैंने नहीं बेचा, इसलिए इस कुएं का पानी आप इस्तेमाल में नहीं ला सकते हैं। यह सुनकर वह किसान परेशान हो गया और सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं।
फिर उसने उस गांव का जो मुखिया था उसके पास जा करके अपनी बात रखता है और कहता है कि मैंने अपने बगल वाले किसान से एक कुआं खरीदा है और कुआं के बदले में जो पर्याप्त धन की बात हुई थी वह धन मैंने उनको दे दिया, पर वह अब भी मुझको उस कुएं से पानी नहीं निकालने दे रहे हैं और साथ में यह भी कह रहे हैं कि मैंने इस कुएं को आपके द्वारा बेच दिया, पर मैंने इस कुएं का पानी नहीं बेचा है, इसलिए इस कुएं से पानी नहीं निकाल सकते हो। तब उस गांव का मुखिया बोला, ठीक है, मैं कुछ सोचता हूँ। और फिर अगले दिन मुखिया ने उस दूसरे किसान को अपने घर बुलवाया। जब वह किसान मुखिया के घर गया तब मुखिया ने उस किसान से सारी बात पूछी। तब वह किसान कहने लगा कि हाँ, यह बात सत्य है, मैंने अपने कुएं को अपने बगल वाले किसान के हाथ से बेच दिया है। तब मुखिया कहने लगा, जब तुमने बगल वाले किसान के हाथ अपना कुआं बेच दिया है तब उनको पानी क्यों नहीं निकालने दे रहे हो? तब वह किसान बोला कि हाँ, मैंने कुआं तो बेचा है, पर कुएं के अंदर जो पानी है उसको नहीं बेचा। राजा कुछ देर सोचते रहे, क्योंकि अगर राजा कुछ कहते तो अगर मुखिया कुछ कहता तो यह नियम के खिलाफ होता, इसलिए मुखिया ने कुछ नहीं कहा और थोड़ी देर सोचने लगे। सोचने के बाद फिर मुखिया ने उस किसान से कहा कि ठीक है, तुमने कुआं बेच दिया पर कुएं का पानी नहीं बेचा, पर इसका मतलब यह तो नहीं है कि जब उस किसान ने इस कुएं को खरीद लिया तब तुम उसमें पानी नहीं रख सकते हो। तुम ऐसा करो, उस कुएं से अपना पानी निकाल लो, क्योंकि अब उस कुएं में आपको अपना पानी रखने का कोई हक नहीं है, या फिर उस किसान को पानी निकालने दो। यह सुनकर वह किसान असमंजस में पड़ गया और सोचने लगा कि कुएं में तो इतना पानी होता है, आखिर में मैं कब तक उस कुएं का पानी निकालूंगा। मैं चाहे ताउम्र उस कुएं से पानी निकालता रहूं, पर कुएं का पानी कभी खत्म ही नहीं होगा। यह सुनकर वह किसान सोचने लगा कि अब तो मैं अपनी ही बात में फंस गया हूँ। उसके बाद किसान ने राजा से माफी मांगी और कहने लगा।
किसान ने मुखिया से माफ़ी मांगी और कहने लगा कि मुझको माफ़ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। और अब यह कुआं और पानी दोनों ही उस किसान का है, वह उस कुएं से पानी निकाल सकते हैं। दोस्तों, यह रही एक छोटी सी कहानी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि इंसान को इतना भी लालची नहीं होना चाहिए कि वह लालच में अपने ही जाल में फंसता चला जाए। दोस्तों, यह कहानी कैसी लगी आप लोगों को? कहानी जैसी भी लगी हो आप लोग कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। अब हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में। और उससे पहले एक अनुरोध हम अवश्य आप लोगों से करना चाहते हैं कि प्लीज़ आप लोग मेरा सपोर्ट अवश्य करिए, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर की संख्या नहीं बढ़ रही है। अगर अभी तक आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया तो थोड़ा और सपोर्ट करिए। आप लोगों की वजह से ही हम यूट्यूब पर काम कर पा रहे हैं। दोस्तों, मेरी कहानी सुनने के लिए और अपना मूल्यवान समय देने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।